हिंदू धर्म में मंदिर को एक पवित्र स्थल माना गया है। शास्त्रों की मान्यताओं अनुसार मंदिर वह पवित्र स्थान है जहां भगवान मौजूद है और लोग यहां बिना किसी स्वार्थ के कारण से भगवान को प्रसन्न करने जाते हैं। लेकिन ऐसे कई नियम हैं जो आपको किसी भी मंदिर में प्रवेश करने से पहले ध्यान में रखने चाहिए, अन्यथा आपको मंदिर में अपनी प्रार्थनाओं के अच्छे परिणाम नहीं मिलेगा। हिंदू धर्म में शास्त्रों में मंदिर में प्रवेश करने से पहले कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए। आइए जानते हैं। मंदिर में जाने से पहले पवित्रता का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, तभी वहाँ की सकारात्मक ऊर्जा आप ले पाएंगे। इसके लिए शरीर और कपड़ों के साफ सुथरा होने के अलावा मन का भी साफ होना ज़रूरी है। लिहाजा अहंकार, बुरे विचार त्याग करके ही मंदिर में प्रवेश करें। हर मनुष्य ये बात जानता है कि मंदिर एक बहुत ही पवित्र और धार्मिक स्थान है, इसलिए व्यक्ति को मंदिर में छोटे और तंग कपड़े पहनकर प्रवेश नहीं करना चाहिए। साथ ही महिलाओं को मंदिर में प्रवेश करने से पहले अपने सिर को ढक लेना चाहिए। मंदिर जाने से पहले भगवान के लिए प्रसाद के रूप में नारियल, मिठाई और फूल ले जाने की परंपरा भी है। मंदिर के अंदर प्रवेश करने से पहले सीढ़ियों को छूकर प्रणाम करें, साथ ही अपने अहंकार घमंड को छोड़ दें, फिर मंदिर में प्रवेश करें। सीढ़ियों को छूकर प्रणाम करना खुद को ईश्वर के चरणों में समर्पित करने की भावना है। जब आप भगवान की शरण में आ जाएंगे तो आपकी हर प्रार्थना सुनी जाएगी और मनोकामना भी पूरी होगी। भगवान को सबसे पहले धन्यवाद करें। आपके जीवन में जो कुछ भी है उसके प्रति आभार व्यक्त करें। इसके बाद आप जो चाहते हैं उसे पाने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करें। जीवन में सब कुछ पाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उन चीज़ों के लिए लगातार आभार व्यक्त किया जाए जो आपके जीवन में पहले से मौजूद है, फिर चाहे वह घर, गाड़ी, नौकरी, व्यवसाय, सेहत हो या परिवार या रिश्ते हो। परिक्रमा करते समय ये ध्यान में रखें ये बातें। परिक्रमा करते समय ये ध्यान में रखें ये बातें। कई बार कुछ लोगों को पता नहीं होता कि परिक्रमा किस तरह से करनी है और वे अज्ञानतावश उल्टी परिक्रमा कर लेते हैं। इसीलिए ध्यान रखें कि परिक्रमा हमेशा उल्टे हाथ की तरफ से शुरू करके सीधे हाथ की ओर ख़त्म करनी चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।